विश्नुजी और मालक्षमी को आज मनाते है विश्नुजी और मालक्षमी को आज मनाते है धनतीरस की आपको कथा सुनाते है जै जै लक्षमी माता सुख में भव की गाता धन तेरस का दिन भगतो होता बड़ा ही खास खुश्न पक्ष की जोद सिती थी और कार्टिक मास धन और धान्य की देवी लक्षमी मा कहलाई आज के दिन जो करता पूजन किस्मत जगमगाई आश्ट लक्षमी माईया खुश होकर है क्रपा करती एक वर्ष तक किसी चीज की कमी नहीं है रहती बड़े चाव से इस दिन को हम सब मनाते हैं धन तेरस की आपको हम कथा सुनाते हैं जय जय लक्षमी माता सुख में भव की दाता जय जय लक्षमी माता सुख में भव की दाता धन तेरस क्यों मनाया जाता आपको बताएं पुराणों में जो एक कथा है आपको सुनाएं एक बार शिर सागर में बैठे ते विश्न भगवार लक्षमी जी से बोले सुन लो बात लगा के ध्यान धराप हम तो जाना चाहें उनको दिया बताएं विश्नु जी की बाते सुनकर लक्षमी चुप हो जाएं हमें रहेंगे कैसे ये विचार लगाते हैं धन तीरस की आपको हम कथा सुनाती हैं जै जै लक्षमी माता सुख में धव्व की दाता लक्षमी मा कहें हम भी चलेंगे स्वामी आपके साथ इसी बहाने श्री हरी रहेंगे आपके पास मा लक्षमी की जिद को विश्णु जी ना ताल पाए लक्षमी जी को कह कर यूँ वो तो है समझाए मेरी सारी बातों को यदि मानोगी तुम धरा पे तुम भी जा सकती हो तो चलेंगी हम लक्षमी जी ने भर देहामी खुश हो जाते हैं धनती रस की आपको हम कथा सुनाते हैं जै जै लक्षमी माता सुख में भव की दाता जै जै लक्षमी माता सुख में भव की दाता धरा प्याने के लिए करते हैं प्रस्थान शिव की काशी नगरी देखी देखा आयो धाधान ध्रज भूमी के दर्शन कर लिए करना चाही अराम लक्षमी नारायन रुक गए देख देख स्थान धक्षिन की ओर जा रहा हूं कहे विष्णू भगवान मेरे पीछे तुम मत आना है जरूरी का लक्षमी जी को समझा कर आगी बढ़ जाते हैं धन तेरस की आपको हम कथा सुनाते हैं जै जै लक्षमी माता सुख में भव की गाता लक्षमी जी तो रुक ना पाई चल दी उनके पीछे सरसु का एक खेत दिखा उसकी शोभा पर रीजे मंत्र मोग्द हुई देवी लक्षमी देख के पीले फूल शिंगार के लिए फूल तोड लिया कर बैठी थी भूल खेत से गन्ना तोड लिया करन लगी रसपान उसी शण आ जाते है वहाँ विश्णो जी भगवाद देख के लक्षमी माता को प्रोध में आते हैं धन तीरस की आपको हम कथा सुनाते हैं जै जै लक्षमी माता सुख में भव की दाता विश्णो जी ने ग्रोधीत होकर श्राप उनको दिया किसान के खेत में चोरी का अपराद तुम ने किया बारा वर्ष तक सेवा करना किसान के घर पर शीर सागर में चले गए उनको वहाँ छोड़ कर किसान के घर में रहने लगी पती की आग्या मान होगा वो किसान भग तो कितना भग्यवान लक्षमी जी जिनके खुद आये बड़ भागी कैलाते हैं धन तीरस की आपको हम कथा सुनाते हैं जै जै लक्षमी माता सुख में भव की दाता जै जै लक्षमी माता सुख में भव की दाता किसान की पतनी से एक दिन मा लक्षमी ने कहा मेरी बनाई लक्षमी देवी की मूरत है यहां स्नान करके सबसे पहले पूजा इनकी करो रसोई बनाना बाद में पहले इनका धान धरो ऐसा करने से बन जाएंगे बिगडे का सुख वैभव तुमको मिलेगा जीवन होगा सान मा की किरपा से वारी न्यारी हो जाते है धन तीरस की आपको हम कथा सुनाते है जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता किसान की पत्नी ने पूजा का नियम बना लिया दूसरे दिन से ही पूजा का फल मिलने लगा अनधन रतन और सोने से था घर भर गया किसान का जीवन तो आनद में हो गया मैया की क्रपा से वो तो बन गया धनवार सब कारिये सिद्ध हुए आया ना कोई व्यधार देखत देखत बारा वर्ष तो बीत जाते हैं धन तीरस की आपको हम कथा सुनाते हैं जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता बारा वर्ष के बाद लक्ष्मी जी तो लोट न चाहें शीर सागर से विष्णो जी उने लेने आ जाएं किसान करे इनकार वो तो भेजना न चाहें विष्णो जी किसान को तब यू समझाएं क्रोधित होकर मैंने ही इने श्राप था दिया बारा वर्ष की सेवा तुम्हारी समय पूरा हुआ बड़े बड़े भी माचंचला को रोक न पाते है धन तीरस की आपको हम कथा सुनाते है जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता देवी लक्ष्मी कहें अगर मुझे रोकना चाहें मेरे कहने पर करना होगा तुमको उपाएं कल तेरस है घर को अपने साफ सुथरा रखना रात के समय घीका एक तीपक जला की रखना तामबे की कलश में पैसे भर कर तुम रख लेना कलश में मैं करूंगी वास पूजन तुम कर लेना एक वर्ष तक रही मघर में ऐसा बताती है धन तीरस की आपको हम कथा सुनाती है जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की गाता जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की गाता अगले दिन किसान ने किया मा का पूजन घर उसका तो भर गया धन धाने से परिपुन उसी दिन से मालक्ष्मी का पूजन शुरू हुआ धन तेरस के नाम से त्योहार पसिद हुआ घर घर होने लगा मालक्ष्मी का गुनगान खुश हो कर मा देती धन वैभव का वरिदान मालक्ष्मी के करपा को इस दिन पा जाते है धन तेरस की आपको हम कथा सुनाते है जै जै लक्ष्मी माता सुख मैं भव की दाता इसी दिन जन में थे धनवन तरी भगवन धन तेरस के दिन होता है इनका भी पूजन प्रकट हुए धनवन तरी अम्रित कलिश तहाग नई बरतन इस दिन खरीदे लोगों का विश्वास देवताओं के वैद कहे जाते है ये भगवन आरोग्य सुख पाने के लिए करो इनका पूजन विश्णुजी के अंशवतार माने जाते है धन तेरस के आपको हम कथा सुनाते है जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता कुबेर जी की पूजा का भीस दिन है विधान दसदिक पालों में है इनका सब से बड़ा स्थान उत्र दिशा के अधिपती ये तो है कहलाए मालक्ष्मी संग होती पूजा धन के स्वामी कहलाए मालक्ष्मी धन वंतरी कुबेर को आज मनाए पूरे वर्ष धन आरोग्य में कमी नाए आज की गई पोजा के फल जल्दी आते है धन तीरस की आपको हम कथा सुनाते है जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता जै जै लक्ष्मी माता सुख में भव की दाता माता लक्ष्मी के सब रूपों का कर लो तुम ध्यान सुख में भव भरपूर मिलेगा और पाउसमार सच्चे मन से जो माता की भगती है करता मा की हो जाती है महर प्रेम बड़ा मिलता सुख सम्रीधी की मादाता सब सुखोन से आता सकल जक्त की मैया रानी भगतों की भाग्य विधाता मालक्ष्मी की कृपा तो हम सब ही चाहते है धनती रसकी आपको हम कथा सुनाते है जे जे लक्ष्मी माता सुख में भगती बाता